कुछन नमर वन में है में एक करेक्ट स्टेटमेंट वह फिलिंग इन दा सिंबल्स सवसेट यह जो है साइन होता है सवसेट का सवसेट और सवसेट नोड जैसे बोलते हैं सवसेट यहां पर कुछ सेट है या फिर नहीं है वह आपको साइन के थुरू बताना है यह सब कोस्टन्स दिया है उसको मेले देख लेते हैं जैसे कि माल लो यहां पर एक सेट दिया है इस सेट का जो एलिमेंट वो क्या है यहां पर दिया है इसका अलिमेंट कौन है यह फिर नहीं है अगर है इस सेट का इलिमेंट इस सेट में है तब यह जो सेट है यह इसका सबसेट का लाता है तो देखे यह सबसेट है या फिर नहीं है तो मिलर है यहां पर को जाइन हो जाएगा इसका सायन हो जाएगा इसका सबसेट क्लास 11 अब देखो सबसेट का और यह जो सेट है यह है आपके सबसेट कर रहा हूं यहां पर जो सेट है यह दिया है कि आपके इसकूल का सभी स्टूडेंट आपके सभी स्टूडेंट में क्या 11 नहीं आएगा और यह जो है यह सबसेट है अब देखो यहां पर यह सेट जो है यह बोल रहा है कि किसी भी प्लेन का सरकल मतलों कोई भी कितनों बरावी प्लेन है और वहां पर सरकल यह जो सरकल है इसका रेडियस वन मीटर भी हो सकता है पांच मीटर भी हो सकता है यहां पर कोई लिमिटेशन नहीं दिया एक प्लेन का सरकल दिया है एक प्लेन में सरकल दिया है बस उसका कोई लिमिटेशन नहीं है कि सरकल कोई रेडियस का हो सकता है लेकिन यह जो सरकल है यह बोल रहा है सिर्फ Radius 1 Unitsपों अब बताओ यह जो सैट होगा कि इससे बिलांग्स कड़ेगा، नहीं होगा ? क्योंकि यह सैट रे दावर सब्सक्राइबून करता है लेकिन यह सेट दिया है आपका इस सेट में सिर्फ और स्रिफ वन यूनिट का बोल रहा है इस सेट से नहीं स्टेसिज रेंगल ओफ पले एक सेट रेंगल इना प्लेंगल का ड्रेंगल एक प्रेंगल का यह सेट है एक पेज के सभी Rectangle का यह Set है कभी ब्रावर होगा बतलम यह जो इसके जो element होगे मिएStrange होगे इसमे जो Rectangle होंगे कभी दूसरे से match ख़ाएगा नहीं खाएगा तो जब match ही नहीं खाएगा तो क्यों होगा यह सब यह क्योंकि कि अपसेट नहीं होगा एकस अधर्ड़ एक्विलेक्विलेटरल ट्रेंगल इंप्लेट्स एक्विलेटरल ट्रेंगल है और यहां पे सभी ट्रेंगल हो शकते हैं उसमें से इन्टीजर क्या हो ग्रूप ऑफ इंटीजर का डिफिनिशन क्या होता है तो ग्रूप ऑफ पॉजिटीव और निगेटिव नेच्रल लंबर विद जीरो ग्रूप ऑफ पॉजिटीव नेच्रल लंबर और निगेटिव नेच्रल लंबर विद जीरो यह क्या हो जाएगा इंटीजर क्या आप यहां पर दिया है अब कोशन नमर 2 पर सिफ्ट करते हैं यहां पर आपको दिया हुआ है एक्जामिन वेदर दर फॉलिंग स्टेटमेंट रूर आपको भी बताना है कि ट्रू हया फॉल्स है अब देखो है इस सेट में कि नहीं है है अख़िक एघ्न इसका है । इसको सब सेट्ट है यहां पने लिए संबसेट नहीं है ठाहिए उसी तरह को कि अब यहां पर दीए भावल भॉवे लॉद्दल इंग्लिस अलफाविट आंपे जब इसको हम सब सभावल हो मशन Εब बनेगा तो ए ई आई ओ यू इसका सेट बनेगा कुछ इस प्रकार से अब देखो यहां पर ए क्या ए इसे बिलॉंग्स कर रहा है और यह क्या हो जाए एक तीन पाच इसका यहां पर दो भी है इसमें दो नहीं है इसका इससे मैच नहीं कर रहा है मिन्स यह क्या होगा सबसेट नहीं होगा तो फॉल्स है लेकिल यहां फिल सबसेट लिखती है ए बिलॉंग्स टू ए बिसी ए बिलॉंग्स टू ए बिसी ए क्या है ए जो है इस सेट का पार्ट है या फिर नहीं है आप इलेमेंट मैच कराओ इस सेट भी एक element होगा तो यहाँ पे सिर्फ दिया एपट वी यह अलग है यह अलग है तो मिससेल है वह element मैंसे नहीं कर पाएगा तब यहallse हो जाएगा अगर यह हाँ पे कॉमा होगा होगा सद कॉमा ही होगा अगाँ कॉमा है तभी कया है सविटिक क्यों कि क्या यह बिलॉंग्स टू एबी सी क्या एबिलॉंग्स टू एबी सी कितना नमर था फाइब नमर क्या कह रहा है यह बिलॉंग्स टू एबी सी चलो हां यहां यहां पर बनाया हुआ है तो एब लॉंग्स टू इसका होगा नो फॉल्स यहां पर सबसेट होता क्या होता यहां अब लोगों बिलोंग स्टू में क्या डिक्सीन है है कोई element बिलोंग स्टू होता क्या होता है कोई element Kasean का होगा तो उसे belongsक्वांत च्छू बोलेंगे, यह जिया है एलॉमेंट नहीं जब सेट किसी सेट बिलॉंग कर रहा होता है तो उसे अचंछ सब IMA Esther से ड्ब देते हैं जब कोई element किसीृस करता तब हाँ पर belong ंक का सान लकाते हैं यहां पर यहां पर अपका एक शर्क व्लॉंस के सिढ़ तो यह पूसरे set से प्राइब तो आप 가운데 सट का यह सान होगा यह ली स्वीन न formats वितवता जतरूस है एक्स अच्छ नेच्रल मर्विज डिवीजिल वैं 36 डिवाइट 36 कौन कौन डिवाइट कर सकता है 1 2 3 4 9 तो सरी 4 6 भी होगा ना क्या होगा 6 9 12 80 36 यह से भी होंके देखो यह जो यह वह टू-4 है है 2 4 belongs कर रहा है 2 4 है इसमें मिल्द शुयां पर belongs to अनतर तरह को है तो यहां पर यह क्या है रहा है तो क्यों है एक सेट दिया है 2, 1, 2, 3, 4, 5 यहाँ पर एक सी नोटिस करो पहले ही समझ लो कोश्चन में यह जो 3, 4 एक सेट में बना के दिया है 3, 4 क्या दिया है? एक सेट बना के दिया मीन्स यह एक एलिमेंट होगा क्या होगा यह? एक एलिमेंट कंसीडर की जाएगे यह जो है इसका एक एलिमेंट 3, 4 यह दोनों मिलके één एक एलिमेंट बनाएगा अगर त्शैट अगर अलग अलोग अतोब इसमें कितने एलिमेंट अगर पूचह altern इसमें कितने एलिमेंट अकर पूचहेगा है तो चार ऐलिमेंट है बस यही तो धिहान में रखना है, confusion होगी, यह एक क्या होगी है, इसका एक element है, और जब एक element किसी set से होता है, तो वहाँ पर belongs to का sign होता है, ना कि subset का, जब एक set किसी से belongs कर रहेगा, तब होगा, अभी जो है, यह 3,4 जो set में दिया हुआ है, वो इसका element है, ना कि set, यह धिहान है, set का क्या हुआ, element हुआ, और यह जो है, यह element जब किसी set से belongs कर दा है, तो हाँ पर belongs to का sign लगता है, note subset का, तो यह भी क्या हो जाएगा, और incorrect हो जाएगा, तो से statement नीचे लिखी गई है, यहाँ पर, यहाँ पर statement सभी का सभी लिख दी गई है, मैं नीचे इसके दिलवा दूसरा का, 3,4, यह जो है, misspin, misspin, miss traffic है, 3,4 belongs to it, यह सही है, क्योंकि यह अभी एक element का का काम कर रहा है, और एक element जब किसी set से belongs करता है, तो वहाँ पर belongs to का sign लगता है, अभी यह सही है, element है यह, उसका set बनाया है, क्या बनाया है, यह एक element है, उसका यह, देखे क्या किया है set बनाया है, तब यह, जो है, set अब यह, एक से belongs करेगा, अब जो है, one belongs to it, तो one element है, इसका element belongs कर रहा है, क्या हो, यह, यह, वन अभी set में है, जब set किसी set से belongs कर रहा है, तब subset होता था, यह, वन जो है, set नहीं होता है, क्योंकि set को represent करने के लिए, हम curly bracket का यूज़ करते है, तो one अभी curly bracket का नहीं है, means one क्या है, set नहीं है, तो यहाँ पर subset नहीं होगा, यह, जो है, यह, सही है, क्योंकि one जो है, element है, और जब element किसी set से belongs कर रहा है, तो हाँ पर belongs to set A, yes, क्योंकि अब set A का element को देखो, तो one to five, यह, एक element है, और element का एक set बना दिया है, वह, curly bracket तो फिर देखो, यहाँ पर belongs to दे दिया, क्यासा है, नहीं है, क्योंकि यहाँ पर भी set बना दी गई है, हमने पताए, element जो है, किसी भी set से belongs करने के बाद, वह belongs to का sign लगता है, क्या लगता है, belongs to का sign लगता है, जब कोई set से क्या होगा, belongs करेगा, तो वहाँ पर subset लगता है, क्या लगता है, subset, यहाँ पर जो है, set बना दिया, क्योंकि जब यह curly bracket दो यूज कर दिया, तो means this is a set, और जब से यह belongs कर रहा है, लेकिन set के form में है, और set के form में से किसी भी set से belongs होता है, तो वहाँ पर subset का sign लगता, clear, next question है, one, two, three, subset of a, नहीं, गलत है, क्योंकि यहाँ पर three कोई element a का है ही नहीं, क्यों नहीं है, because of a का element है, three, four है, three, four ही था ना, हाँ, three, four, three का offer यह एक element, क्योंकि यह है, element, three अलग से नहीं है, यह दुनों मिल की एक set बना रहा है, तो three extra इस में आ गया है, क्या गया, three extra आ गया, that is where यह एस बिलॉंग्स नहीं करेंगा, गलत है, five belongs to भी, five जो है, five x set, five क्या है, five क्या है, five क्या है, किसEつ का, four x set है, यह जो है, इसमें curly bracket यूज नहीं किया दा है, इसमें curly bracket यूज किया जाता है, this is already a set, यह क्या है, unrally set है, तो क्या a से belongs कड़ेगा, कोई set, तो इसे belongs toанд socialism News, नहीं, sub set का, five जो है, empty set का आ लाता है, right empty set कर दाता इसमें कोई curly bracket का यूज नहीं किया जाता है सब suissept से बिलॉंघ करता है जब कोई एक सेट कैसी दूसरे से June's करता है तो अब है सबringौण सेट होगा ना की बिलॉंघ स्जूआ हुद ये आ क्योंकर 5 kैसेट से बिलॉंघ करता है तो आपर सब्सेट का साइन होता है फाइड कोई सेट लियर नहीं होता है है अब देखो है जो है हर एक सेट का सब सेट हैं हैं घर 7 सेट का चीन ने मुंद तो आ श्रामें bisa मैं सरना लिए सब्सक्रेथ कछे एक सब्सक्राइब मत्लब करें तो ऊससे हन्म मानले तो यह सही हो जाए मिस्ट अगर इसको मानले सही है इसका मतलग क्या हो गया फाई जो है यह का इसा संबब है आगर ऐसा संबब है तो यह भी सही होना चाहिए था लेकिन गलत सबसेट को निकालना है यह जो सेट है इसके कितने सबसेट बनेंगे सबसेट उसका वहली होता है एक इलिमेंट बनेगा कितने इसके इसके सबसेट बनेंगे किंदे से बन सकते हैं सभी सबसेट को लिखना है सबीछ निसके चार सबसेट बनेंगे कॉन कॉन बनेंगे ? अहीं सब का देखो पहले सपय था दो अधे क्या है सब का सबसेट यह इंब सब्सक्राइब करने है जो कि इस सेट से क्या हो रहा हो रहा हो रहा है इस से क्या हो रहा हो तो यह जो है एक मतलब इस सब्सक्राइब कर रहा है इसके कितने सब्सक्राइब कर आए इसलिए बता रहा हो ताकि आप चेक कर पाओ कि हमने जो तो फाई का हो जायगा एक सेट बन सकते हैं दो का एक सेट बन सकते हैं जिसेसे कि फाई में कितने और किसे काईओ वा निमेंट होगा है क्टिर है नच्ट को चिन्वर सब्सक्रेट क्लिए प्णिए हुगे प्युक्षिया कि अपने एलिमेंट हो गया है है यह निच्ट एलिमेंट से ढ़ने प्यूट लूट भी आप पावर सेट में यहां इसे सब्सक्राइबार सेट नाथफनर का रौता पावर तो उसको इस तरह से घ्रण सकता है कि और आउल पावर सेटार और सेट अब में ज पर जाएंगे अब देखो हो मेनी एलिमेंस फीमत मतलब क Smash सेट है P of a if a is equal to 5 अब देखो सिंपल सी बात है we know that is the set of with m element that is number of a ब्राबर m मतलों कि number of set is element में कितने number है तो कितने element है किसी set में तो उसको m से रिपेंट जेट कर दिये तो number of power set होता हुता है 2 का power m हमने ओपर ही बताया था अगर एक सेट फाई है तो इसलिए पावर सेट कितने हो जाएंगे एक ही इसलिए पावर सेट कितने हो है अब देखो अगर इससे बड़ा अगर मालों इधर लगा हुआ इससे चोटा अगर इधर लगा इससे बड़ा यह नहीं होगा इसे एक सेट दिया हुआ है आपका एक सब्सक्राइब बिलॉंग्स टू आर एक्स जो है मैनस चार और छे के बीच में है तो –4 और 6 के बीच में कुन कोन आयेंगे –3 क्योंकि देखो, यहां पे greater than है, minus 4 तब include नहीं होगा, लेकिन 6 में क्या है, greater than equal to है, मिन्स 6 include होगा, जब 6 include होता है, तो तो इंटर्वल यह लगाएंगे, और –3 include नहीं होगा, तो यह लगाएंगे, इसमें include कहा होगा, सब्सक्राइब को मैंने सब्सक्राइब करें मैंनस फोर तो यहां पर यहाँ जो है एक्स में इक्वाल टू नहीं है मतलब की x जो है मैनस 12 से बरा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा small bracket आएगी मतलब यह मैनस 12 इंक्लूड नहीं है इससे बरा अब फिर देको यहाँ पर इसमें भी equal to का sign लगा नहीं लगा है मतलब मैनस 10 से छोटा तो यहाँ पर मैनस 10 से छोटा मैनस 10 इंक्लूड नहीं होगा इसलिए यहाँ पर क्या लगाएंगे small bracket लगाएंगे तो मैनस 10 से स्मॉल ब्रैकेट का तुरा से यहाँ मतलब की तुरा सा मीनिंग समझना पड़ेगा उसी तरह एक्स जो है यहाँ पर 0 के बराबर है और बराबी है इसलिए नेक्स कोश्चन जो है आपको दिया है कि एक्स जो है ठीरी और फॉर के बीच में है जिसमें कि थी भी इंक्लूड होगा फोर भी इंक्लूड ना क्योंकि यहाँ पर इक्वाल का साइन यहाँ पर भी इक्वाल का साइन तैसलिए दोने में क्या आंगे close bracket होगे पीकाव जो थी इस आपको यह सेट विल्टर फॉर्म था यह सब्सक्राइब इंटर्फार नहीं होगा मैंस थी इक्वाल टू नहीं होगा मैंस थी इक्वाल टू नहीं होगा सिर्फ ग्रेटर था होगा और जीरो से क्या होगा छोटा होगा क्योंकि एक्वाल टू का साइन नहीं लगा है और जीरो इक्वाल टू का साइन नहीं लगा है तो जीरो से छोटा हो इस तरह से लिखेंगे और एक्वाल टू का साइन नहीं लगा है तो जीरो से छोटा हो इस तरह से लिखेंगे प्राटली ब्रायकेट नेसेसरी है। अब तक यहां पर दिया छिक्स कमट और बीग ब्राधट दिया के इनक्लूटट है 12 ले क्योंकि दोनों ऀंटरवल में हो घरको एक सिफ्सक्नील ब्राकट में है तो एक च्येर्टर दन का साइन और प्र तोंसाइन नहीं होगा और 5 से छोटा हुआ because of 5 में small bracket यूज किया है means 5 is not include इसमें हम equal to का साय नहें लेंगे और इस तरह समसेट इन विल्डर फॉल्ड बन जाएंगे next है what universal set as would we propose for each of the following मतलब कि एक ऐसा universal set बना है जो कि इस दोनों को follow करें जो कि जिसमें क्या हो जाए यह दोनों आया पहला सेट क्या बोले सेट ओफ राइट ट्रेंगल आएस इसकेल ट्रेंगल अगर हम ऐसा universal अगर हम ऐसा universal set बना है जिसमें कि सभी राइट अंगल आये और आएस इसकल आए तो हम बना देंगे set of all ट्रेंगल अगर set of all ट्रेंगल अगर हम बना दिये तो उसमें राइट अंगल भी आएगा स्केल भी आएगा स्कलन भी आएगा इक्विलेटरल भी आएगा फिर उसमें आपका सभी आजाएंगे क्या जाएंगे सभी आजाएंगे उसी तरह से इसका क्या बन जाएगा for the set of all triangle of the set of polygons पॉलिगन का भी set हो सकता है पॉलिगन तो इसी भी बढ़ा हो गया पॉलिगन में आजाएगा जितने भी quadilateral है आपका pentagon हेक्षागोन हेप्टागोन सभी आजाएंगे उस सेट में हमको ट्रेंगल का ही है तो उतना बढ़ा हो अगर पॉलिगन वाला वर्ड यूज कर देते हैं तो जितने भी polygons है वो सभी उस सेट कर आजाएंगे सेट हमको राइट एंगल कहीं बोला है थम की बास यहां पर लिग देंगे सेट ऑफ ट्रेंगल क्या लग देंगे राइट अब राइट अगल आजाएंगे आगे नेगे इस सेट अच्छार पॉलिगन वड़ा से लिखना यह बहुत ज्यादा अगर पॉलिगन सापने लिख दिया मेंस सभी जितने भी पॉलिगन से जाना तैस वह पॉलिगन बहुत बढ़ा उनिवर्सल सेट हो जाएगा तो यह आप उस वह भी लिख सकते हो गलत नहीं अज़िवन से कुछो भी लिख सकते हो कोश्टन नमबर 9 पे सेट करते हैं गिवन दा सेट A sorry 135, B में है 246 और C में है 0246 which of the following may be considered as universal सेट S for all the सेट A, B and C A, B और C के लिए universal सेट कौन कौन जोंगे universal सेट मतलब वह सा सेट जिसमें कि यह सभी आजाए इन सभी का element universal सेट में होता होना चाहिए वही होता है universal सेट उनिवर्सल सेट मतलब यह आपको तीन सेट दिये है A, B, C उस सभी तीनों का मतलब कि एक सेट हो मतलब ऐसा सेट जिसमें कि यह तीनों का इसमें है इसमें है इसमें है इसमें है इसमें हो जाएगा सब्सेट एक इसको भी चेक कर लेते हैं सिंपल से इसमें देखो जीरो है इसमें जीरो नहीं है मतलब यह सबसे उनिवर्सल से नहीं होगा क्योंकि इस तीनों का element इसमें होना सही जो कि नहीं है तो सबसे को होना जाएगा के लिए आप जाता है आप जाता है आपका सभी कोशन बन गए होंगे आपको पुड़ा-पुरा तक यह समर्सल से चाहिए लिए और आपका चाहिए पूलब भास्टो इसमें बनापका बएकाओ नहीं है